तो चलिए एक्सरसाइज का देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन। तो यहाँ पर हमें एक टेबल दी गई है जिसमें हमें तीन पार्ट दिए गए हैं। इन तीनों पार्ट्स में हमें cylinder की रेडियस और हाइट दी गई है। तो हमें इन तीनों पार्ट का जो volume है वो फाइंड आउट करना है। तो देखिए यहाँ पे मैंने क्वेश्चन नंबर वन का ए पार्ट ले लिया है। तो इसमें हमें रेडियस दी गई है सेवन सेंटीमीटर और हाइट दी गई है एट सेंटीमीटर। तो हमें यहाँ पर जो ये cylinder है इसका volume फाइंड आउट करना है। तो इसका volume निकालने का जो फॉर्मूला होता है वो होता है पाई आर स्क्वायर एच। तो अभी इसमें हम जो इसकी डायमेंशंस हैं उनको फिल कर लेते हैं। तो देखिए पाई की वैल्यू होती है twenty two upon seven, radius है यहाँ पे सेवन, लेकिन यहाँ पे आर स्क्वायर है तो मैं इसलिए सेवन को राइट कर देता हूँ दो बार। एंड मल्टीप्लाई में है हाइट, हाइट कितनी है यहाँ पे, ये है एट, ठीक है। सेवन से सेवन कट हो जाएगा यहाँ पे, और जब मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी टू सेवन और एट को तो ये हमारे पास आ जाएगा one two three eight centimetre cube, ठीक है। इसी तरह से देख लेते हैं इसका पार्ट नंबर बी। तो पार्ट नंबर बी में हमें रेडियस दी गई है फोर्टीन सेंटीमीटर, हाइट दी गई है सिक्सटीन सेंटीमीटर। volume निकालना है तो मैं फॉर्मूला राइट कर लेता हूं इसका, ये है पाई आर स्क्वायर एच। तो अब हमें क्या करना है, यहाँ पे पाई की वैल्यू रख लेनी है twenty two upon seven, radius यहाँ पे कितना है फोर्टीन है तो मैं दो बार राइट कर देता हूँ fourteen multiply fourteen, and height है यहाँ पे कितनी सिक्सटीन, ठीक है। तो मैं कट कर लेता हूँ सेवन टू जा फोर्टीन। अब यहाँ पे ट्वेंटी टू, टू, फोर्टीन और सिक्सटीन को मैं मल्टीप्लाई कर लेता हूँ तो ये आ जाएगा nine eight five six centimetre cube. अभी देख लेते हैं इसका पार्ट नंबर सी। तो पार्ट नंबर सी में जो रेडियस है वो हमें दी गई है ट्वेंटी वन सेंटीमीटर, हाइट दी गई है इसकी फोर्टी सेंटीमीटर। volume निकाल लेते हैं। तो volume को निकालने का जो इसका फॉर्मूला है वो हो जाएगा यहाँ पे पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। अभी इसमें इसकी डायमेंशंस को फिल कर लेते हैं। तो पाई की वैल्यू यहाँ पे twenty two upon seven, radius कितना है ट्वेंटी वन है, स्क्वायर में है तो हम दो बार राइट करेंगे एंड मल्टीप्लाई फोर्टी, सेवन थ्री जा आ जाएगा ट्वेंटी वन। अभी मल्टीप्लाई करेंगे जब इन चारों चीज़ों को ट्वेंटी टू, थ्री, ट्वेंटी वन और फोर्टी, तो हमारे पास रिजल्ट आ जाएगा इसका double five double four zero centimetre cube. Next है इसका क्वेश्चन नंबर टू। तो यहाँ पर हमें cylinder का volume दिया गया है सिक्स हंड्रेड सिक्सटी सेंटीमीटर क्यूब। इस cylinder की रेडियस दी गई है यहाँ पर फाइव सेंटीमीटर, तो हमें इसकी हाइट फाइंड आउट करनी है। तो देखिए यहाँ पे मैं सबसे पहले इस cylinder की रेडियस राइट कर लेता हूँ। तो रेडियस कितनी दी गई है यहाँ पे, ये दी गई है फाइव सेंटीमीटर। इसका volume कितना है यहाँ पे, ये दिया गया है हमको सिक्स हंड्रेड सिक्सटी सेंटीमीटर क्यूब। इसका हाइट फाइंड आउट करना है हमें। तो देखिए यहाँ पे ना मैं cylinder का volume निकालने का फॉर्मूला राइट कर लेता हूँ। तो ये होता है pi r square h, it is equal to, मैं राइट कर देता हूँ इसका volume six hundred sixty centimetre cube. Pi की वैल्यू रख लेते हैं यहाँ पे, तो ये है हमारे पास ट्वेंटी टू अपॉन सेवन, आर यहाँ पे हमें दिया गया है फाइव, आर स्क्वायर है तो इसलिए मैं यहाँ पे दो बार राइट कर लेता हूँ, एंड हाइट हमको फाइंड आउट करना है, ठीक है। इट इक्वल टू में 660। तो यहाँ पे देखिए हाइट फाइंड आउट करना है, तो इसके लिए मुझे क्या करना होगा, इसके साथ जो भी चीज़ें हैं उनको मैं कर देता हूँ यहाँ से ट्रांसपोज। तो एच इट इक्वल टू आ जाएगा 660 मल्टीप्लाई में 7, यहाँ पे क्या है डिवीजन में है, उधर जाके आएगा मल्टीप्लाई में, और ये जो चीज़ें बाकी यहाँ पे मल्टीप्लाई में हैं ये ट्रांसपो ट्रांसपोज होकर आएंगी डिवीजन में। तो ये आ जाएगा 22 मल्टीप्लाई में 5 मल्टीप्लाई 5, ठीक है। तो ये आ जाएगा 22 थ्री ज़ा एंड ये आ गया 5 सिक्स ज़ा थर्टी, तो सिक्स सेवन जा जाएगा यहाँ पर 42 अपॉन के 5, ठीक है, सेंटीमीटर था ये। अब हम क्या कर लेते हैं, इसको डिवाइड कर लेते हैं, तो ये आ जाएगा फाइव एट जा फोर्टी एंड यहाँ पे आ जाएगा फाइव फोर जा ट्वेंटी। तो इस cylinder की जो हाइट है वो हमारे पास आएगी 8.4 सेंटीमीटर। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर थ्री। तो यहाँ पर हमें cylinder का volume दिया गया है 448 पाई सेंटीमीटर क्यूब, इसकी हाइट दी गई है 7 सेंटीमीटर। तो हमें इस cylinder का लैटरल surface area और total surface area find out करना है। अब देखिए लैटरल surface area निकालने का जो फॉर्मूला है वो हमारे पास होता है टू पाई आर एच, और टोटल surface area निकालने का फॉर्मूला होता है two pi r into r plus h. तो दोनों ही फॉर्मूलाज में हमको रेडियस की जरूरत पड़ेगी, लेकिन इस क्वेश्चन में हमें रेडियस दी नहीं गई है। तो इसके लिए हम सबसे पहले यहाँ पे क्या करेंगे, इस cylinder का जो रेडियस है उसको फाइंड आउट करेंगे, उसके बाद ही हम इसका जो लैटरल surface area और टोटल surface area है उसको फाइंड आउट कर सकते हैं। तो देखिए इसमें दिया क्या गया है, हमें इसकी हाइट दी गई है सेवन सेंटीमीटर और इस का जो volume है वो दिया गया है 448 पाई सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है। तो यहाँ से हम इसका जो रेडियस है वो कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं, वो फाइंड आउट कर सकते हैं इसके volume का फॉर्मूला अप्लाई करके। तो मैं यहाँ पे राइट कर देता हूँ इसका volume का फॉर्मूला। तो cylinder का जो volume का फॉर्मूला है वो होता है पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। इट इक्वल टू मैं राइट कर दूंगा 448 पाई। अब हम यहाँ पे क्या कर लेते हैं, इसकी जो हाइट है उसको राइट कर लेते हैं यहाँ पे, ठीक है ना। तो पाई, ये आर स्क्वायर और ये यहाँ पे हाइट दी गई है इसकी सेवन, इट इक्वल टू मैं राइट कर देता हूँ 448 पाई। तो पाई से पाई कैंसिल आउट हो जाएगा, r square it equal to आ जाएगा 448, सेवन यहाँ पे मल्टीप्लाई में है, ट्रांसपोज होके इधर जाएगा डिवीजन में, तो कट करेंगे इसको, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू और सेवन फोर जा फोर्टी एट और ट्वेंटी एट, ठीक है। तो r square it equal to आ गया सिक्सटी फोर। आर की वैल्यू निकाल लेंगे यहाँ पे, तो इसका जो स्क्वायर रूट है सिक्सटी फोर का वो आ जाएगा एट सेंटीमीटर, ठीक है। तो इस cylinder की जो रेडियस है वो हमारे पास आ चुकी है एट सेंटीमीटर। तो अब हम आसानी से इसका जो लैटरल surface area और टोटल surface area है वो फाइंड आउट कर सकते हैं। तो देखिए राइट कर लेते हैं इसका जो लैटरल surface area है वो क्या होगा। तो लैटरल surface area निकालने का फॉर्मूला होता है cylinder का टू पाई आर एच, ठीक है। तो यहाँ पे अब कर देते हैं इसको टू मल्टीप्लाई में पाई की वैल्यू आ जाएगी यहाँ पे twenty two upon seven and radius कितना है इसका, ये है एट और हाइट है इसकी यहाँ पर सेवन, तो सेवन से सेवन कैंसिल आउट हो जाएगा और जब इनको मल्टीप्लाई करेंगे हम तीनों को तो ये आ जाएगा हमारे पास three hundred fifty two centimetre square. अब हम इसका जो टोटल surface area है वो निकाल लेते हैं। तो टोटल surface area निकालने का फॉर्मूला होता है cylinder का टू पाई आर इंटू के आर प्लस में एच। अब देखिए यहाँ पे टू मल्टीप्लाई में मैं लिख देता हूँ ये twenty two upon seven, radius इसका है एट, तो रेडियस कितना है यहाँ पे, इसमें अप्लाई कर लेते हैं एट एंड हाइट है सेवन, ठीक है। तो ये आ जाएगा हमारे पास, जब इन तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा थ्री हंड्रेड फिफ्टी टू अपॉन में सेवन एंड मल्टीप्लाई में एट और सेवन आ जाएगा फिफ्टीन, ठीक है। तो जब इन 352 और 15 को मल्टीप्लाई किया जाता है तो ये आ जाता है five hundred thousand two hundred eighty upon seven और डिवाइड करने पर यह आ जाएगा seven five four point two eight centimetre square. Next है इसका क्वेश्चन नंबर फोर। तो यहाँ पर हमें एक राइट सर्कुलर cylinder दिया गया है जिसका volume है 1100 सेंटीमीटर क्यूब, इसके बेस का रेडियस है 5 सेंटीमीटर। तो हमें इस cylinder का जो कर्व surface area है वो फाइंड आउट करना है। तो देखिए cylinder का कर्व surface area निकालने का फॉर्मूला होता है टू पाई आर एच। तो इस cylinder में ना हमको यहाँ पे रेडियस तो दी गई है बट हाइट नहीं दी गई, तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, सबसे पहले इस cylinder की हाइट फाइंड आउट करनी होगी। और वो हम कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं, वो फाइंड आउट कर सकते हैं इसके volume का फॉर्मूला यूज करके, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे इस cylinder की जो बेस का रेडियस है वो दिया गया है कितना, फाइव सेंटीमीटर। तो मैं राइट कर लेता हूँ यहाँ पे रेडियस फाइव सेंटीमीटर। volume कितना दिया गया है इसका, volume दिया गया है इलेवन हंड्रेड सेंटीमीटर क्यूब। इसका जो फॉर्मूला है वो राइट कर लेते हैं। तो cylinder का volume निकालने का फॉर्मूला होता है pi r square h, it equal to में इलेवन हंड्रेड आ जाएगा। पाई की वैल्यू रख लेते हैं यहाँ पे, ये होगी twenty two upon seven, radius five है, आर स्क्वायर है तो मैं दो बार फाइव कर देता हूँ मल्टीप्लाई में एंड मल्टीप्लाई एच जो मुझे फाइंड आउट करना है यहाँ पे, ये आ जाएगा इलेवन हंड्रेड। अब एच के साथ जो भी यहाँ पे हमारे पास है उसको हम कर देंगे ट्रांसपोज, ठीक है। एच इट इक्वल टू आ जाएगा इलेवन हंड्रेड, सेवन यहाँ पे डिवीजन में उधर जाके होगा मल्टीप्लाई और बाकी सारा एच के अलावा आ जाएगा इसके डिवीजन में। तो ये ट्वेंटी टू मल्टीप्लाई में फाइव मल्टीप्लाई में फाइव, डिवाइड कर लेते हैं ट्वेंटी टू से ट्वेंटी टू वन जा एंड ट्वेंटी टू फाइव जा, यहाँ पे फिफ्टी, फाइव टेन जा और ये आ जाएगा फाइव टू जा। तो जो हाइट है इसकी वो आ गई है यहाँ पर फोर्टीन सेंटीमीटर, सेवन टू जा फोर्टीन हो जाएगा, ठीक है। अब हम यहाँ पे राइट कर लेते हैं इसका कर्व surface area. तो कर्व surface area निकालने का फॉर्मूला होगा इसका टू पाई आर एच, ठीक है। इट इक्वल टू कर देते हैं इसका टू मल्टीप्लाई में twenty two upon seven, radius है यहाँ पे फाइव सेंटीमीटर, हाइट है इसकी फोर्टीन, तो सेवन से कर देते हैं, सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन। तो अभी यहाँ पे आ जाएगा ट्वेंटी टू टू जा फोर्टी फोर एंड मल्टीप्लाई टेन, तो मल्टीप्लाई करके आ जाएगा ये four hundred forty centimetre square. Next है इसका क्वेश्चन नंबर फाइव। तो यहाँ पर हमें एक cylinder दिया गया है जिसका टोटल surface area है 462 सेंटीमीटर स्क्वायर। इसका जो कर्व surface area है वो इसके टोटल surface area का वन थर्ड है। तो हमें इस cylinder का volume फाइंड आउट करना है। तो देखिए cylinder का volume फाइंड आउट करने का फॉर्मूला है पाई आर स्क्वायर एच। तो इसके लिए हमको ना यहाँ पे इस cylinder की जो रेडियस और हाइट है वो चाहिए, ठीक है।
अब रेडियस और हाइट इस cylinder की यहाँ पे ना दी नहीं गई है, तो उसको हम कैसे फाइंड आउट करेंगे? उसको हम फाइंड आउट करेंगे जो यहाँ पर ये टोटल surface area और कर्व surface area का रिलेशन दिया गया है, ठीक है। इसकी हेल्प से हम इस cylinder की जो रेडियस और हाइट है उनको फाइंड आउट करेंगे। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले राइट कर लेता हूँ इसका जो कर्व surface area और टोटल surface area का रिलेशन है, ठीक है। तो यहाँ पे कर्व surface area कितना है, टोटल surface area का वन थर्ड है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे क्या राइट कर देता हूँ, देखिए जो टोटल surface area है वो यहाँ पे दिया गया है 462, अपॉन में हो जाएगा 3, और इसको जो निकालने का फॉर्मूला होता है वो होता है टू पाई आर एच। तो यहाँ पे इसको डिवाइड कर लेते हैं तो ये आ जाएगा थ्री वन जा थ्री, थ्री फाइव जा फिफ्टीन एंड थ्री फोर जा ट्वेल्व, ठीक है, सेंटीमीटर स्क्वायर। अब यहाँ पे इसको मैं राइट कर देता हूँ टू पाई आर एच। तो ये हमारे पास जो कर्व्ड surface area है वो आ गया है 154 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है भाई। और जो टोटल surface area है वो कितना दिया गया है यहाँ पे, वो तो 462 दिया गया है, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा 462 centimetre square. Total surface area निकालने का फॉर्मूला होता है टू पाई आर इंटू के आर प्लस में एच, तो ये आ जाएगा 462। देखिए इसको मैं दूसरी फॉर्म में भी लिख सकता हूँ, अगर मैं यहाँ पे इनको मल्टीप्लाई करके लिख दूँ तो ये हो जाएगा टू पाई आर स्क्वायर, कितना हो जाएगा two pi r square and plus में ये आ जाएगा टू पाई आर एच, कितना आ जाएगा two pi r h equal to four hundred sixty two, ठीक है। अब यहाँ पे देखो टू पाई आर एच ये दिया गया है इधर, तो मैं इसको ना ऐसे राइट कर लेता हूँ कि इक्वेशन वन हो गई, ठीक है। तो ये मैं राइट कर दूंगा यहाँ पे two pi r square plus में टू पाई आर एच की वैल्यू कितनी है, ये है यहाँ पर 154 और ये 426, ठीक है भाई। तो ये आ जाएगा two pi r square it equal to four hundred twenty six, इसको जाके माइनस कर देंगे यहाँ पे, तो ये कितना आ जाएगा जब माइनस कर देंगे ये आ जाएगा 308, तो टू पाई आर स्क्वायर. अब यहाँ पे रख लेते हैं इसकी वैल्यू पाई की, तो ये है twenty two upon seven r square, ठीक है ना। यहाँ पे हमें रेडियस दी नहीं गई है, रेडियस तो फाइंड आउट करनी है, तो ये है 308, तो r square it equal to क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा यहाँ पर three hundred eight and seven division में है तो उधर जाके करेगा इसको मल्टीप्लाई, ये टू अपॉन में और ट्वेंटी टू अपॉन में, तो ये ट्वेंटी टू वन जा एंड ट्वेंटी टू फोर जा, टू सेवन जा फोर्टीन, तो r square it equal to आ जाएगा सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, ठीक है। तो आर इट इक्वल टू आ जाएगा स्क्वायर रूट ऑफ फोर्टी नाइन, तो ये आ जाएगा हमारे पास r it equal to seven centimetre. तो इस cylinder की जो हमें रेडियस है वो निकल चुकी है सेवन सेंटीमीटर, कितनी आ चुकी है यहाँ पे सेवन सेंटीमीटर। अब हमें क्या करना है, इसकी हाइट और फाइंड आउट करनी है। देखिए जो मैंने यहाँ पे इक्वेशन वन मानी है ना, अगर इसमें मैं इसकी जो रेडियस है उसको रख दूं तो हाइट निकाल सकता हूं आसानी से, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ फ्रॉम फर्स्ट, ठीक है। इसका यूज करके हमने क्या किया यहाँ पे, इसको लिख देता हूं मैं two pi r h it equal to one hundred fifty four, ठीक है भाई।
अब यहाँ पे मैं मल्टीप्लाई कर लेता हूँ, टू मल्टीप्लाई में ट्वेंटी टू अपॉन सेवन, और रेडियस हमारे पास अभी मिली थी यहाँ पे सेवन, हाइट निकालनी है one hundred fifty four, seven से सेवन कट जाएगा, यहाँ पे ये आ जाएगा H it equal to one hundred fifty four, and ये दोनों नीचे है ना, twenty two and multiply two, तो ट्वेंटी टू सेवन जा, तो एच इट इक्वल टू आ जाएगा सेवन अपॉन टू, ठीक है। हम इसको यहाँ पे ऐसे भी लिख सकते हैं, टू थ्री जा सिक्स, टू फाइव जा सेवन, थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। अब volume निकालना है हमको, ठीक है ना, इस cylinder का। तो volume निकालने का formula pi R square H. अब हमारे पास रेडियस भी है और हाइट भी है, तो मैं लिख देता हूँ इसको twenty two upon seven, radius कितनी है यहाँ पे सेवन अपॉन टू लिख देता हूँ मैं, दो बार है स्क्वायर, स्क्वायर है तो मैं दो बार राइट कर देता हूँ, एंड हाइट है इसकी कितनी, सॉरी यहाँ पे रेडियस हमारी थी सेवन, ठीक है। तो मैं इसको ऐसे कर लेता हूँ, ये तो आ जाएगी यहाँ पे, दोबारा लिख देता हूँ इसको twenty two upon seven, radius कितनी है यहाँ पे सेवन है, तो seven multiply seven and height है सेवन अपॉन टू, सेवन से सेवन कट हो जाएगा यहाँ पे और ये आ जाएगा इलेवन, तो इलेवन इंटू के सेवन इंटू सेवन, तो ये कितना हो जाएगा, जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा five hundred thirty nine centimetre cube. Next है इसका क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो यहाँ पे हमें दिया गया है कि अगर एक राइट सर्कुलर cylinder के बेस के रेडियस को किया जाता है हाफ, उसकी हाइट को रखा जाता है सेम, तो हमें यहाँ पर रिड्यूस्ड cylinder और ओरिजिनल cylinder के volume का रेशो फाइंड आउट करना है। तो देखिए यहाँ पे ना मैं सबसे पहले क्या करूँगा, जो ओरिजिनल cylinder होगा उसके रेडियस और हाइट को लेट कर लूँगा। तो मैंने यहाँ पे लेट कर लिया है, इसका जो रेडियस होगा ओरिजिनल cylinder का वो होगा आर और हाइट होगा एच, ठीक है। तो इसका volume कितना हो जाएगा, तो मैं यहाँ पे राइट कर लेता हूँ volume ऑफ ओरिजिनल cylinder, ठीक है, volume ऑफ ओरिजिनल cylinder. तो volume निकालने का फॉर्मूला क्या होता है cylinder का, ये होता है पाई आर स्क्वायर एच। यहाँ पे आर दी गई है, रेडियस दी गई इसकी कितनी आर, तो यहाँ पे आर स्क्वायर आ जाएगा और हाइट दी गई एच, तो ये एज इट इज रह जाएगा, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे इसने क्वेश्चन में बोला था कि इसके जो बेस की रेडियस है ना उसको किया जाता है हाफ, तो मैं यहाँ पे राइट कर लूँगा न्यू रेडियस, ठीक है, न्यू रेडियस। तो ये कितनी हो जाएगी, पहले कितनी थी आर थी, इसको हाफ कर देंगे तो ये हो जाएगा आर अपॉन टू, और हाइट को रखा जाता है सेम, तो इसकी जो हाइट है वो कितनी रह जाएगी एच, ठीक है ना, मतलब उतनी ही आएगी जितनी पहले थी। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसका जो न्यू volume है वो निकाल लेते हैं, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला होता है cylinder की volume निकालने का पाई आर स्क्वायर एच। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे pi as it is, R की जगह कितना आ जाएगा, यहाँ पे रेडियस कितना दिया गया है इसका न्यू रेडियस ये है आर अपॉन टू, तो मैं यहाँ पे राइट कर दूंगा आर अपॉन टू इसका होल स्क्वायर एंड यहाँ पे एच, ठीक है। तो ये आ जाएगा पाई एंड ये आ जाएगा आर स्क्वायर अपॉन के टू का स्क्वायर हो जाएगा फोर एंड मल्टीप्लाई में एच, ठीक है, मतलब pi R square H upon के फोर, ये कितना आ गया pi R square H upon के फोर। निकालना क्या है यहाँ पे, हमें निकालना है रेशो किस किस का, रिड्यूस्ड cylinder के volume का और ओरिजिनल cylinder के volume का। ये रिड्यूस्ड cylinder का volume है, तो मैं यहाँ पे राइट कर दूंगा volume ऑफ रिड्यूस्ड cylinder, ठीक है ना, volume of reduced cylinder and ratio volume of ओरिजिनल cylinder, ठीक है, ओरिजिनल cylinder. तो यहाँ पे राइट कर देता हूँ। रिड्यूस्ड का कितना आया, ये आया था पाई आर स्क्वायर एच अपॉन के फोर। ओरिजिनल कितना था, ये था पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, ये जब इसको क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है ना, तो ये कितना हो जाएगा, तो ये यहीं कट कर लेते हैं हम, या फिर इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, तो ये इससे डिवाइड हो जाएगा अगर इसके अपॉन में वन करता हूँ, ठीक है, यहाँ पे इस तरह से, तो इससे कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये बचेगा one upon four ratio one. Cross multiply करेंगे तो ये आ जाएगा फोर वन जा फोर और ये रह जाएगा वन, ठीक है ना, इस तरह से, तो ये वन रेशो फोर। तो जो रिड्यूस्ड cylinder है और जो ओरिजिनल cylinder है उसके volume का रेशो आ जाएगा वन रेशो फोर। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर सेवन। तो यहाँ पे हमें एक सिलेंड्रिकल टैंक की कैपेसिटी दी गई है six one six zero centimetre cube, इसकी रेडियस दी गई है फोर्टीन सेंटीमीटर। तो हमें इस सिलेंड्रिकल टैंक की डेप्थ फाइंड आउट करनी है और यहाँ पर इस सिलेंड्रिकल टैंक का आउटर कर्व surface area का पेंटिंग का कॉस्ट भी फाइंड आउट करना है अगर इसके एक सेंटीमीटर स्क्वायर पेंटिंग का कॉस्ट आता है तीन रुपये। तो देखिए इसके लिए मैं सबसे पहले यहाँ पे क्या करता हूँ, इसकी जो डेप्थ है उसका निकाल लेता हूँ, ठीक है। तो रेडियस यहाँ पे कितना है इसका फोर्टीन सेंटीमीटर है, इसकी जो कैपेसिटी है उसको हम कंसिडर करेंगे इसका volume. तो मैं यहाँ पे राइट कर लेता हूँ इसका volume. तो volume कितना है six one six zero centimetre cube. तो volume को निकालने का जो फॉर्मूला होता है cylinder का वो होता है पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। तो ये है सिक्स वन सिक्स जीरो। तो यहाँ पे पाई की वैल्यू रख लेते हैं, तो ये twenty two upon seven, radius यहाँ पे आ जाएगा फोर्टीन, तो मैं राइट करूंगा fourteen multiply fourteen and multiply में ये आ जाएगा एच सिक्स वन सिक्स जीरो। काट कट कर लेते हैं इसको, तो ये हो जाएगा सेवन टू जा फोर्टीन। तो एच की वैल्यू कितनी आ जाएगी यहाँ से, देखो सिक्स वन सिक्स जीरो, ये यहाँ पे मल्टीप्लाई में इधर आके इसको करेंगे डिवाइड, तो अपॉन में आ जाएगा twenty two multiply two and multiply fourteen, ठीक है। तो कट कर लेते हैं इसको हम यहाँ पे इलेवन से कट कर लेते हैं, तो ये इलेवन टू जा, ये इलेवन फाइव जा फिफ्टी फाइव, ठीक है, एंड ये बच जाएगा सिक्स, तो इलेवन सिक्स जा एंड ये जीरो। अब यहाँ पे इसको कट कर लेते हैं टू से, तो ये आ जाएगा टू टू जा फोर एंड टू एट जा सिक्सटीन, ठीक है, यानी फोर्टीन टू जा ट्वेंटी एट, तो ये जाएगा टेन पे। तो जो इसकी डेप्थ है वो यहाँ पे आ जाएगी कितनी, टेन सेंटीमीटर। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, इसका जो कर्व surface area है आउटर वो फाइंड आउट करना है। तो मैं यहाँ पे राइट कर लूँगा सी एस से, ठीक है, सी एस से ऑफ द टैंक। तो ये क्या किस फॉर्मूला से आएगा हमारा, ये आएगा टू पाई आर एच से। तो मैं यहाँ पे राइट करूँगा टू मल्टीप्लाई में twenty two upon seven, radius है यहाँ पे फोर्टीन और हाइट इसकी आ चुकी है टेन। तो कट कर लेते हैं इसको, सेवन वन जा सेवन टू जा, तो अभी कितना बच गया यहाँ पे, ये ट्वेंटी टू टू जा फोर्टी फोर, फोर्टी फोर टू जा एट्टी एट, तो ये आ जाएगा एट हंड्रेड एट्टी सेंटीमीटर स्क्वायर। अब क्या करना है हमें, इसकी पेंटिंग का जो कॉस्ट है वो फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा cost of one centimetre square painting, one centimetre square painting, ठीक है। तो ये कितना है, ये है यहाँ पर तीन रुपये। अब मैं राइट कर देता हूँ cost of eight hundred eighty centimetre square painting, तो ये आ जाएगा एट एट जीरो मल्टीप्लाई थ्री, तो मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, three zero zero, three eight जा ट्वेंटी फोर, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर और टू ट्वेंटी सिक्स। तो ये आ जाएगा rupees two thousand four hundred, rupees two thousand six hundred forty. Next इसका क्वेश्चन नंबर एट। तो यहाँ पे हमें एक सिलिंड्रिकल वेसल के बेस का सरकमफेरेंस दिया गया है 132 सेंटीमीटर, इसकी हाइट दी गई है 25 सेंटीमीटर। तो हमें यहाँ पे फाइंड आउट करना है कि ये वेसल कितने लीटर पानी होल्ड कर सकता है। तो इसके लिए यहाँ पे ना इस वेसल का volume फाइंड आउट करना होगा। तो ये जो वेसल है ये है सिलिंड्रिकल, तो cylinder का जो volume निकालने का फॉर्मूला होता है वो होता है पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। अब यहाँ पे ना हाइट तो इसकी दी गई है लेकिन इसकी रेडियस जो है वेसल की वो नहीं दी गई। तो रेडियस हम कैसे निकालेंगे, रेडियस निकालेंगे इसका जो बेस का सरकमफेरेंस दिया गया है ना 132 सेंटीमीटर, इसका यूज करके निकालेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने राइट कर लिया है इस सिलिंड्रिकल वेसल का हाइट। तो हाइट कितना है इसका 25 सेंटीमीटर है। और देखिए ये इस सिलिंड्रिकल वेसल का बेस है, ठीक है। तो ये बेस है, तो इस बेस की ना जो यहाँ पे सरकमफेरेंस है वो दी गई है कितनी, 132 सेंटीमीटर। तो मैं यहाँ पे राइट कर लेता हूँ सरकमफेरेंस, ये कितनी है 132 सेंटीमीटर। अब सरकमफेरेंस का जो निकालने का फॉर्मूला होता है सर्कल का, वो क्या होता है, वो होता है टू पाई आर, ठीक है। तो two pi r it equal to ये आ जाएगा 132, तो ये आ जाएगा टू मल्टीप्लाई में twenty two upon seven and ये आ जाएगा यहाँ पे आर, तो 132। तो रेडियस इट इक्वल टू क्या हो जाएगा 132 एंड मल्टीप्लाई में सेवन, ये ट्रांसपोज हो गया ना उधर, तो ये टू मल्टीप्लाई में ट्वेंटी टू आ जाएगा, तो ये आ जाएगा ट्वेंटी टू सिक्स जा एंड टू थ्री जा, तो रेडियस आ जाएगा आपका ट्वेंटी वन सेंटीमीटर। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे इसका जो volume है वो निकाल लेना, ठीक है। तो volume ऑफ वेसल, तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा यहाँ पे पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है ना। सिलेंड्रिकल जो भी हमारे पास cylinder होता है ना उसका volume निकालने का फॉर्मूला होगा हमारे पास पाई आर स्क्वायर एच। तो यहाँ पे रख देते हैं twenty two upon seven, radius इसका है ट्वेंटी वन, तो दो बार लिखेंगे क्योंकि आर स्क्वायर है, एंड हाइट है यहाँ पे इसकी ट्वेंटी फाइव, तो डिवाइड कर लेते हैं इसको, सेवन वन जा सेवन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन। जब इन तीनों को हम मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास three four six five zero centimetre cube. अब इसने यहाँ पे पूछा था कि इसमें कितने लीटर पानी आ सकता है, तो देखिए लीटर के लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको सेंटीमीटर क्यूब को लीटर में चेंज करेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पे मैं राइट कर दूंगा, देखो three four six five zero centimetre cube में होते हैं हमारे पास उतने ही एम एल, ठीक है ना। इसको एम एल में चेंज करेंगे ना तो ये उतने ही एम एल आ जाएगा यहाँ पे। अब हमें क्या करना है, इसको लीटर में चेंज करना है, तो एम एल आ चुका है तो आसानी से हम इसको लीटर में चेंज कर लेंगे, क्योंकि एक लीटर में वन थाउजेंड एम एल होते हैं। तो ये आ जाएगा three four six five zero upon के वन थाउजेंड, तो ये जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये आ जाएगा three four point six five litre.
नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर नाइन। तो यहाँ पर हमें थ्री सेंटीमीटर थिकनेस की एक होलो सिलेंड्रिकल ट्यूब दी गई है जो दोनों ही एंड से ओपन है। अगर इस ट्यूब का एक्सटर्नल डायमीटर 56 सेंटीमीटर और इसकी लेंथ 182 सेंटीमीटर दी गई है तो हमें यहाँ पे फाइंड आउट करना है कि इस ट्यूब में कितने क्यूबिक सेंटीमीटर हैं। इसका मतलब यहाँ पे हमें क्या फाइंड आउट करना है, यह जो ट्यूब है वो कितने मटेरियल से बनी है उसका volume. ठीक है, मतलब इस ट्यूब को बनाने में जितना मटेरियल यूज किया गया है हमें उसका volume फाइंड आउट करना है। तो देखिए मान लीजिए ये हमारे पास क्या है, एक सिलेंड्रिकल ट्यूब है, ठीक है ना, होलो सिलेंड्रिकल ट्यूब। तो हमें क्या करना होगा, यहाँ पे इसका मटेरियल का volume निकालने के लिए इसके आउटर volume में से इसके इनर volume को माइनस करना होगा। ठीक है, तो इस तरह से इसका जो मटेरियल होगा ना उसका volume निकल आएगा कि इतने मटेरियल का इसमें यूज किया गया है। तो देखिए मैं यहाँ पे ले लेता हूँ इसको, length of tube it is equal to 182 centimetre. ठीक है, जो जो यहाँ पे दिया गया है पहले मैं उसको ले लेता हूँ। इसका आउटर डायमीटर है यहाँ पर 56 सेंटीमीटर, तो इसकी जो आउटर रेडियस है मैं वो निकाल लेता हूँ, तो वो इस डायमीटर का हाफ करके आ जाएगी 56 upon two it is equal to ये आ जाएगा 28 सेंटीमीटर। ठीक है, इसकी यहाँ पे थिकनेस और राइट कर लेते हैं, थिकनेस भी दी हुई है यहाँ पे, तो thickness of tube, thickness of tube ये यहाँ पे कितनी दी गई है, 3 सेंटीमीटर। ठीक है, तो इसका जो इनर डायमीटर है वो कैसे निकलेगा, मैं यहाँ पे राइट कर देता हूँ इसका इनर डायमीटर, इनर डायमीटर। तो देखो ये कैसे निकालेंगे, ये मान लीजिए इसका क्या है, मैं यहाँ पे एक एंड बना देता हूँ इसका, तो ये इस तरह से होगा यहाँ पे। ठीक है, अब देखिए इसका जो आउटर डायमीटर है ये, ये कितना है, ये यहाँ पे 56 सेंटीमीटर है, और इसका जो इनर डायमीटर है वो हम कैसे निकालेंगे, वो निकाल सकते हैं हम। देखो इसकी थिकनेस यहाँ पे 3 सेंटीमीटर, ये 3 सेंटीमीटर और ये 3 सेंटीमीटर, तो इसका जो इनर डायमीटर है वो कितना हो जाएगा, जब देखो 3 यहाँ से कटेगा और 3 यहाँ से कटेगा तो ये कितना रह जाएगा, ये रह जाएगा 56 में से 6 माइनस करके 50 सेंटीमीटर रह जाएगा। तो मैं यहाँ पे राइट कर दूंगा 56 में से 3 माइनस 3, तो ये आ गया हमारे पास 50 सेंटीमीटर, तो इनर डायमीटर निकल गया इसका। ठीक है, तो इसी तरह से इसकी जो हमारे पास इनर रेडियस है वो आ जाएगी, तो इनर रेडियस, ठीक है, मैं इस इनर रेडियस को स्मॉल are से डिनोट कर रहा हूँ, जैसे मैंने यहाँ पे आउटर रेडियस को कैपिटल आर से डिनोट किया है। ठीक है, तो मैं यहाँ पे ले लेता हूँ इसका हाफ फिफ्टी अपॉन के टू, तो ये हो जाएगा 25 सेंटीमीटर। ठीक है, हम इसको कुछ इस तरह से ले लेंगे यहाँ पे, ये और ये, तो इसका क्या हो गया, इनर रेडियस हो गया, और ये यहाँ पे इसका आउटर रेडियस हो गया। ठीक है, करना क्या है हमें इसका volume निकालने के लिए इसके मटेरियल कि इसमें कितना मटेरियल यूज किया गया है, इसके आउटर volume में से इसके इनर volume को माइनस करेंगे। तो मैं यहाँ पे राइट कर देता हूँ, ठीक है, volume of ट्यूब, तो ये कैसे आएगा, ये आएगा outer volume, outer volume of tube minus inner volume, minus inner volume. तो यहाँ पे क्या करेंगे, इसका आउटर volume का फॉर्मूला लगा देंगे, ये आ जाएगा पाई आर स्क्वायर एच। तो आउटर जो रेडियस है इसकी वो कितनी है, मैंने कैपिटल आर से डिनोट किया यहाँ पे, तो ये आ जाएगा पाई आर स्क्वायर एच एंड ये minus pi r square h, ठीक है। अब यहाँ पे जो जो कॉमन आ सकता है उसको मैं ले लेता हूँ, तो ये पाई और एच कॉमन आ सकते हैं यहाँ से, तो पाई ये यहाँ पे आर स्क्वायर एच भी कॉमन आ जाएगा, ठीक है ना, तो pi h r square and minus r square. अब यहाँ पे पाई की वैल्यू रख लेंगे तो ये ट्वेंटी टू अपॉन सेवन, इसकी हाइट यहाँ पे कितनी दी गई है, जो इसकी लेंथ है ना वो यहाँ पे इसकी हाइट कंसिडर की जाएगी, तो ये होगा वन हंड्रेड एट्टी टू। एंड यहाँ पे आ गया आर, आर की आर कितना है यहाँ पे, जो कैपिटल आर है वो है ट्वेंटी एट, इसका स्क्वायर माइनस जो यहाँ पे इनर रेडियस है इसकी वो है ट्वेंटी फाइव, इसका स्क्वायर, ठीक है। तो twenty two upon seven and multiply one eighty two, तो ट्वेंटी एट का जो स्क्वायर है वो यहाँ पे आएगा seven hundred eighty four and minus twenty five का जो स्क्वायर है वो आ जाएगा सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। कट कर लेते हैं इसको यहाँ पे, सेवन टू जा फोर्टीन, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, ठीक है ना। तो twenty two multiply twenty six and multiply में जब इसमें से माइनस करेंगे इसको तो ये आ जाएगा वन हंड्रेड फिफ्टी नाइन, और जब इन तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे हम तो ये आ जाएगा नाइन जीरो नाइन फोर एट, ठीक है, सेंटीमीटर क्यूब। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर टेन। तो यहाँ पर पंद्रह मीटर गहरा एक कुआँ खोदा गया है जिसका इनसाइड डायमीटर है फोर्टीन मीटर। तो इस कुएँ को खोदने से जो मिट्टी निकली है उसको इस कुएँ के चारों तरफ सात मीटर की चौड़ाई तक फैलाया जाता है एक एम्बैंकमेंट बनाने के लिए। तो यहाँ पे हमें इस एम्बैंकमेंट की जो हाइट है वो फाइंड आउट करनी है। तो देखिए यहाँ पे जो मिट्टी निकली है ना उसका volume कितना होगा, इस मिट्टी का volume होगा इस वेल के volume के इक्वल, क्योंकि जो ये मिट्टी निकली है ना वो इस वेल के अंदर से ही निकली है, ठीक है। तो जितना इस वेल का volume होगा उतना ही इस मिट्टी का volume होगा, और इस मिट्टी का यूज किया जाता है इस एम्बैंकमेंट को बनाने के लिए, ठीक है। तो जितना इस मिट्टी का volume है उतना ही इस एम्बैंकमेंट को बनाने में जो मिट्टी यूज की गई है उसका volume है, ठीक है, क्योंकि ये इसी मिट्टी से बनाया गया है तो इन दोनों का जो volume है वो होगा सेम। तो इस एम्बैंकमेंट की हाइट हम कैसे निकालेंगे, इस एम्बैंकमेंट की जो हाइट है वो हम निकालेंगे इसके volume को और इसके volume को इक्वल रख के, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने राइट कर लिया है इस वेल का जो हाइट है, तो ये कितना है, फिफ्टीन मीटर है, इसका इनसाइड डायमीटर है यहाँ पे फोर्टीन मीटर। तो मैं इसकी जो इनसाइड रेडियस है उसको ले लेता हूँ, तो मैं इसको ना स्मॉल आर से डिनोट कर रहा हूँ इसको, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा इसका हाफ, तो फोर्टीन का हाफ हो जाएगा यहाँ पे कितना, सेवन मीटर। तो इसका volume क्या आ जाएगा, तो इनसाइड volume आ जाएगा इस वेल का, पाई आर स्क्वायर एच का फॉर्मूला लगा दूंगा मैं यहाँ पे, तो ये आ जाएगा twenty two upon seven and multiply में रेडियस कितना है इसका यहाँ पे सेवन, स्क्वायर है तो मैं दो बार लिखूंगा इसको, और इसकी हाइट है यहाँ पे फिफ्टीन, तो सेवन से सेवन कट जाएगा यहाँ पे, तो ये आ जाएगा twenty two multiply seven multiply fifteen metre cube, ठीक है। इसको इतना छोड़ देंगे। तो ये क्या है, इस अर्थ का volume भी है, तो मैं यहाँ पे राइट कर दूंगा volume of earth dug out, ठीक है ना, volume of earth, earth dug out, तो ये कितना है, ये इस वेल के volume के इक्वल है, तो ये इतना ही हो जाएगा 22 मल्टीप्लाई में 7 मल्टीप्लाई 15 मीटर क्यूब। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, देखिए जो ये मिट्टी फैलाई जाती है ना, ये इस वेल के चारों तरफ फैलाई जाती है और इसकी जो विड्थ है यहाँ पे ये हो जाती है 7 मीटर, कितनी हो जाती है 7 मीटर। और इसका जो इनर रेडियस है वो कितना हो जाता है, वो यहाँ पे आता है 7 मीटर। यहाँ से निकल गया हमारा जो इनर रेडियस है, तो इसका आउटर रेडियस कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 7 मीटर प्लस 7 मीटर 14 मीटर। तो मैं यहाँ पे राइट कर देता हूँ आउटर रेडियस, ठीक है ना, आउटर रेडियस ऑफ वेल, इसको मैं कैपिटल आर से डिनोट करता हूँ, ठीक है। तो ये हो जाएगा 7 मीटर प्लस में 7 मीटर, 14 मीटर आ गया, ठीक है भाई। अब यहाँ पे जो इसका हमारा एम्बैंकमेंट का, एम्बैंकमेंट का जो volume है वो क्या होगा, मैं यहाँ पे राइट कर देता हूँ volume of embankment it is equal to volume of earth dug out, इसी के इक्वल होगा, ठीक है, अर्थ डग आउट। तो ये मैं कैसे निकालूंगा, देखो इसके लिए यहाँ पे क्या करेंगे, इसके यहाँ पे जो ये है ना आउटर volume, इसमें से इनर volume को माइनस कर देंगे। देखो ये ना कुछ इस तरह से होगा, ये मान लीजिए वेल है और इससे जो हमने मिट्टी निकाली है ये, ठीक है, इस वेल को खोद के जो हमने मिट्टी निकाली है वो इस तरह से 7 मीटर चौड़ाई तक हमने फैला दी है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे जो ये मिट्टी फैली, फैलाई जाएगी इसकी हाइट हम कैसे निकालेंगे, तो मैंने यहाँ पे बताया था आपको कि इसका हम volume निकालेंगे, ठीक है ना। इसका जो volume होगा यहाँ पे वो इससे जो मिट्टी निकली है इसके volume के इक्वल होगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसके आउटर volume में से इसके इनर volume को माइनस कर देंगे, ठीक है। तो जितनी मिट्टी होगी उसका volume यहाँ पे निकल आएगा और इसकी हाइट यहाँ पे इक्वल आ जाएगी किसके, इसके volume of earth dug out के, ठीक है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, देखिए तो volume ऑफ एम्बार्कमेंट कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा यहाँ पे पाई आर स्क्वायर एच, इसके आउटर volume में से इसके इनर volume को माइनस कर देंगे तो ये यहाँ पे पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है, इक्वल टू ये है हमारे पास 22 मल्टीप्लाई 7 मल्टीप्लाई 15। अब यहाँ पे देखिए इन दोनों से कॉमन क्या आ सकता है, यहाँ से पाई और एच कॉमन आ सकता है, ठीक है ना। तो ये बच जाएगा आर स्क्वायर माइनस में R square it equal to 22 multiply 7 multiply 15। तो ये आ जाएगा यहाँ पे 22 अपॉन 7 एंड हाइट हमें यहाँ पे इसकी फाइंड आउट करनी है एम्बैंकमेंट की। आर यहाँ पे कितना है, ये कैपिटल ये है 14, इसका स्क्वायर और यहाँ पे 7 का स्क्वायर, तो 22 मल्टीप्लाई 7 मल्टीप्लाई 15, तो ये आ जाएगा 22 अपॉन 7 मल्टीप्लाई में हाइट एंड ये आ जाएगा यहाँ पे कितना 14 का, ये आ जाएगा 196 माइनस 49, it is equal to 22 multiply 7 multiply 15। अब क्या करते हैं हम यहाँ पे इसको ले लेते हैं, ठीक है ना। तो 22 टू अपॉन सेवन मल्टीप्लाई हाइट, ये माइनस करेंगे यहाँ से तो ये बचेगा 147, it equal to 22 multiply seven multiply 15, ये आ जाएगा सेवन टू जा एंड सेवन वन जा। तो हाइट इट इक्वल टू क्या हो जाएगा यहाँ पे 22 मल्टीप्लाई सेवन मल्टीप्लाई 15 अपॉन में आ जाएगा ये 22 यहाँ पे मल्टीप्लाई में तो डिवाइड करेगा, इसी तरह से 21 भी इसको डिवाइड करेगा, तो ये कट जाएगा सेवन थ्री जा थ्री फाइव जा, तो हाइट इस एम्बैंकमेंट की जो है वो आ जाएगी 5 मीटर। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर 11। तो यहाँ पे हमें दिया गया है कि एक पर्टिकुलर डे 10 सेंटीमीटर का रेनफॉल होता है। तो यहाँ पे हमें दिया गया है कि एक 70 मीटर लेंथ और 44 मीटर ब्रेथ के रूप पर जो रेन वाटर पड़ता है उसको एक 14 मीटर रेडियस के सिलेंड्रिकल टैंक में कलेक्ट किया जाता है। तो इसके फर्स्ट पार्ट में हमको फाइंड आउट करना है कि जो रूफ पर रेन वाटर पड़ा है उसका volume कितना है, और इसके सेकंड पार्ट में हमें फाइंड आउट करना है कि जो ये सिलेंड्रिकल टैंक है इसमें वाटर लेवल का जो राइज है वो कितना हो जाएगा, ठीक है ना, जब ये रूफ का जो रेन वाटर है इसको उसमें डाला जाता है। तो देखिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो हाइट है रेन की वो राइट करेंगे। तो मैंने यहाँ पे राइट कर लिया है height of rain it is equal to ten centimetre. देखिए यहाँ पे जो सारी चीज़ें हैं वो मीटर में है, तो इसलिए मैं क्या करूँगा इसको मीटर में कन्वर्ट कर लूँगा। तो ये आ जाएगा टेन अपॉन में हंड्रेड, ठीक है। तो जीरो से जीरो कट गया तो ये आ जाएगा वन अपॉन टेन मीटर। तो यहाँ पे जो लेंथ है रूफ की वो कितनी दी गई है, रूफ की जो लेंथ है वो दी गई है यहाँ पे सेवेंटी मीटर, ठीक है, कितनी है, सेवेंटी मीटर है। और इसकी जो ब्रेथ है रूफ की वो कितनी दी गई है, वो यहाँ पे दी गई है फोर्टी फोर मीटर, ठीक है। तो इसके फर्स्ट पार्ट में यही पूछा गया था था कि जो यहाँ पे रूफ पर volume होगा इस रेन वाटर का वो कितना होगा। तो ये कैसे आएगा, ये आएगा लेंथ, ब्रेथ और हाइट को मल्टीप्लाई करके, ठीक है। तो यहाँ पे ये लेंथ भी दी गई है हमें, ब्रेथ भी दी गई है और इसकी जो हाइट है वो भी दी गई है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे राइट कर लेता हूँ volume of water on roof, ठीक है, इसका फर्स्ट पार्ट है ये volume of water on roof. तो ये आएगा हमारा कैसे, length multiply breadth multiply height, ठीक है। तो लेंथ कितना है यहाँ पे, ये है सेवेंटी, ब्रेथ है यहाँ पर फोर्टी फोर और इसकी जो हाइट है वो है वन अपॉन टेन। तो जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये आ जाएगा सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट और two thirty, three hundred eight metre square. इसके सेकंड पार्ट में हमको क्या करना है, हमको बताना है कि इस वाटर को ना एक सिलेंड्रिकल टैंक में डाला जाता है, ठीक है। तो सिलेंड्रिकल टैंक में डालेंगे तो इससे जो यहाँ पे वाटर लेवल में राइज होगा वो कितना होगा। तो मान लीजिए इसमें ना इतना पानी था पहले और इसमें इस रूफ के वाटर को डाल दिया जाता है, ठीक है ना, जो रेन वाटर है इसको डाल दिया जाता है और ये इतना हो जाता है। तो यहाँ से यहाँ तक इसमें कुछ राइज हुआ है, यहाँ से यहाँ तक इसको हम लेट कर लेते हैं एक्स, ठीक है, क्या लेट कर लेते हैं, एक्स लेट कर लेते हैं। तो यही हमें फाइंड आउट करना है। तो देखिए मैं यहाँ पे राइट कर लेता हूँ इसमें let rise in water level, let rise in वाटर लेवल। तो कितना राइज हुआ इसमें, ये मैंने माना है कि इसमें एक्स मीटर का राइज हुआ है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे इसकी जो रेडियस है वो राइट कर लेता हूँ। तो राइट कर लेता हूँ मैं radius of tank, cylindrical tank है ये, ठीक है। इसकी रेडियस कितनी है यहाँ पे दी हुई है 14 मीटर। कितनी दी गई है, 14 मीटर दी गई है। अभी यहाँ पे राइट कर लेते हैं इसका volume. तो volume of cylinder कितना होगा, सिलेंड्रिकल टैंक, मैं यहाँ पे टैंक राइट कर सकता हूँ ओनली, ठीक है, cylinder, सिलेंड्रिकल टैंक। तो ये कितना आ जाएगा, ये आएगा जितना इस रूफ के रूफ पर जो वाटर है उसका volume है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे राइट कर देता हूँ volume of water on roof, water on roof, ठीक है। तो ये कितना आया यहाँ से, ये आया था 308, ठीक है, 308 मीटर क्यूब आएगा ये, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्यूब राइट कर देंगे। और ये कैसे आएगा, ये आएगा पाई आर स्क्वायर एच से। तो यहाँ पे पाई की वैल्यू 22/7 मल्टीप्लाई में इसकी जो रेडियस है वो आ जाएगी 14 मल्टीप्लाई 14, और हाइट मैंने यहाँ पे कितनी लेट की, ये लेट की है मैंने एक्स, ठीक है। तो ये 308। तो अभी यहाँ पे कट कर लेते हैं इसको, तो ये सेवन टू जा फोर्टीन, तो एक्स इट इक्वल टू हमारे पास ये कितना आ जाएगा 308। यहाँ पे जो भी चीज़ें मल्टीप्लाई में है उधर जाके इसको डिवाइड करेंगे, तो ये 22 मल्टीप्लाई 2 और मल्टीप्लाई 14, ठीक है। तो यहाँ पे मैं कट कर लेता हूँ इसको, तो ये ट्वेंटी वन जा ट्वेंटी टू वन जा ट्वेंटी वन, एट बच गया तो ट्वेंटी टू फोर जा, ये 14 से 14 कट जाएगा यहाँ पे, ठीक है ना, बाईस एक बाईस और बाईस होगा अट्ठासी, तो ये 14 है ना, तो ये 14 कट जाएगा इधर से, 14 वन जा 14, तो ये बच जाएगा यहाँ पे वन अपॉइंट टू, कितना बच जाएगा one upon two metre. Next है इसका क्वेश्चन नंबर 12। तो यहाँ पर हमें एक सिलेंड्रिकल पिलर का कर्व surface area दिया गया है 264 मीटर स्क्वायर, इसका volume दिया गया है 924 मीटर क्यूब। तो हमें इस पिलर का डायमीटर फाइंड आउट करना है। तो देखिए यहाँ पे मैंने राइट कर लिया है इसका कर्व surface area, ये है 264 मीटर स्क्वायर। तो अभी मैं इसका फॉर्मूला राइट कर देता हूँ यहाँ पे, तो ये होता है टू पाई आर एच, ठीक है। cylinder के जो कर्व surface area का फॉर्मूला होता है वो होता है two pi R H, it equal to आ जाएगा 264। मैं यहाँ पे राइट कर देता हूँ इसका 2 और पाई की वैल्यू आ जाएगी 22/7। देखिए ना तो यहाँ पे हमें रेडियस दी गई है और ना ही हाइट दी गई है, तो इसलिए मैं इनको एज इट इज राइट करता हूँ। तो यह आ जाएगा यहाँ पे मल्टीप्लाई में R H, it equal to 264। R H write कर लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये 264 है, ये डिवीजन में है 7, तो इधर जाके करेगा इसको मल्टीप्लाई, और बाकी सारी चीज़ें इसके किस में आएंगी, डिवीजन में आएंगी, क्योंकि यहाँ पे ये मल्टीप्लाई में है तो 2 और ये आ जाएगा 22, तो ये आ जाएगा 22 वन जा एंड ये आ जाएगा 22 टू जा एंड ये आ जाएगा 2 सिक्स जा 12। तो जो रेडियस इंटू हाइट है यहाँ पे कितना आ गया है, ये आ गया सिक्स सेवन जा फोर्टी टू, ठीक है ना, कितना आ गया है ये आ गया फोर्टी टू। अब हम क्या करते हैं यहाँ पे इसका जो volume है ना उसको राइट करते हैं। तो volume कितना दिया गया है यहाँ पे इसका, ये दिया गया है nine hundred twenty four metre cube, ठीक है। तो volume निकालने का जो फॉर्मूला होता है cylinder का वो होता है pi r square h, it equal to nine hundred twenty four. अब देखिए यहाँ पे ना इस पाई आर स्क्वायर को एच को क्या मैं ऐसे लिख सकता हूँ, पाई आर मल्टीप्लाई में आर एच लिख सकता हूँ बिल्कुल, क्योंकि मैंने आर स्क्वायर को यहाँ पे स्प्लिट करके लिखा है, ठीक है ना। आर स्क्वायर को लिख दिया मैंने आर इंटू आर में और ये आ जाएगा 924। ये मैंने क्यों लिखा है, क्योंकि मेरे पास जो आर एच की वैल्यू है वो इस कर्व्ड surface area से निकल के आई है। तो मैं यहाँ पे राइट कर दूंगा, देखो ये कितना यहाँ पे ट्वेंटी टू अपॉन सेवन हो जाएगा और ये आ जाएगा यहाँ पे मल्टीप्लाई में आर, और जो आर एच की वैल्यू है वो है forty two, it is equal to nine hundred twenty four. ये कट कर लेता हूँ मैं तो ये आ जाएगा सेवन सिक्स या फोर्टी टू, ठीक है। अभी यहाँ पे ये आ जाएगा r it is equal to nine hundred twenty four, twenty two multiply में है, इसको डिवाइड करेगा इस तरह से सिक्स मल्टीप्लाई में तो डिवाइड करेगा, ठीक है। तो अभी कट कर लेते हैं इसको ट्वेंटी टू से, तो ट्वेंटी टू फोर चा एट्टी एट हो जाएगा, ठीक है। तो ये आ जाएगा ट्वेंटी टू टू जा, तो ये आ जाएगा सिक्स सेवन जा फोर्टी टू, तो रेडियस आ गई यहाँ पे कितनी, सेवन मीटर। तो इसका डायमीटर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा डबल ऑफ रेडियस, तो ये आ जाएगा टू मल्टीप्लाई में सेवन मीटर। तो इसका जो डायमीटर है पिलर का वो आ जाएगा फोर्टीन मीटर। नेक्स्ट है इसका क्वेश्चन नंबर थर्टीन। तो यहाँ पर हमें दो सिलेंडर्स की रेडियाई का रेशो दिया गया है टू रेशो थ्री और उनकी हाइट्स का रेशो दिया गया है फाइव रेशो थ्री। तो हमें उनके वॉल्यूम्स का रेशो फाइंड आउट करना है। तो देखिए यहाँ पे मैं सबसे पहले उनकी जो रेडियस और हाइट है उनको लेट कर लूँगा। तो यहाँ पे मैंने लेट कर लिया है आर वन और एच वन फर्स्ट cylinder की जो रेडियस और हाइट है ये होगी, और आर टू और एच टू सेकंड cylinder की जो रेडियस और हाइट होगी, ठीक है। तो मैं यहाँ पे राइट कर लेता हूँ इनकी रेडियाई का रेशो। तो ये यहाँ पे आ जाएगा R one ratio R two, तो ये कितना है यहाँ पे, ये है टू रेशो थ्री, और जो इनकी हाइट का रेशो है वो कितना है एच वन और एच टू, ये यहाँ पे होगा फाइव रेशो थ्री। अब मुझे यहाँ पे क्या करना है, इनकी volume का रेशो फाइंड आउट करना है। तो मैं यहाँ पे राइट कर लूँगा volume ऑफ फर्स्ट cylinder, ठीक है, first cylinder and ratio volume of second cylinder, volume of second cylinder, ठीक है। तो फर्स्ट cylinder का जो volume है वो क्या आ जाएगा, वो आ जाएगा यहाँ पे पाई आर वन का स्क्वायर एंड ये H one, ratio second cylinder का volume आ जाएगा पाई आर टू का स्क्वायर एंड ये एच टू, ठीक है। तो यहाँ पे जो देखिए ये पाई से तो पाई कैंसिल आउट हो जाएगी, तो आर वन कितना है यहाँ पे, आर वन है टू, तो हो जाएगा यहाँ पे इस टू का स्क्वायर, और एच वन कितना है, ये है यहाँ पे फाइव, तो मल्टीप्लाई फाइव हो जाएगा। आर टू कितना है, ये है यहाँ पे थ्री, तो इसका स्क्वायर आ जाएगा, और एच टू कितना है, ये है यहाँ पर तीन, तो ये आ जाएगा टू टू जा फोर एंड फोर फाइव जा ट्वेंटी। मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ पहले इसको, four multiply five and ratio nine multiply three, तो ये आ जाएगा ट्वेंटी रेशो ट्वेंटी सेवन। तो इनके जो volume का रेशो होगा दोनों cylinder का वो होगा ट्वेंटी रेशो ट्वेंटी सेवन।